नमस्कार। C I T N C R T के लाइव इंटरेक्टिव सत्र में मैं कुसुम प्रसाद आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। आप सभी हमें देख पा रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर 11 पर और साथ ही हमारे YouTube channel N C E R T official पर भी। और हम बता देते हैं हमारा जो ये सत्र है वो हिंदी का है और कक्षा 11 के विद्यार्थियों के लिए है। और इस सत्र में आज क्या है ये भी हम आपको बताएँगे, लेकिन हम ये जानना चाहेंगे स्टूडेंट्स, आपने बचपन से अभी तक बहुत सारी कहानियाँ सुनी होंगी और बचपन में दादा दादी नाना नानी से बहुत सारी कहानियाँ सुनते रहे होंगे जो बहुत ही रोचक होंगी, मज़ेदार होंगी, परियों की होंगी, जादूगर की होंगी, कई जानवरों की भी होंगी और जिसमें काफ़ी हमें प्रेरणादायक संदेश भी मिलते थे। और आज भी हम कहानियाँ सुनते हैं, अब हम कहानियाँ सुनते भी हैं और कहानियों के बारे में बहुत कुछ जानते भी हैं। तो आप सभी सोच रहे होंगे कि मैं आज इस तरह की बातें क्यों कर रही हूँ, कहानी के बारे में ज़िक्र क्यों कर रही हूँ। तो मैं बता देती हूँ, आज जो हमारा शीर्षक है बहुत ही रोचक है। आज का शीर्षक है हिंदी कहानी की कहानी। तो आज हम कहानी पर चर्चा करेंगे, उस पर विस्तार से बात करेंगे। उस पर बताने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारी आज की expert professor Sandhya Singh ma'am. Ma'am, आपका बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार। मैम हैं अध्यक्ष भाषा शिक्षा विभाग NCERT से। तो स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, हम बता देते हैं हमारे विभिन्न माध्यम कौन-कौन से हैं, किस तरह से आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपनी प्रतिक्रियाएँ हम तक पहुंचा सकते हैं। आप हमें कॉल कर सकते हैं, हमारा फ़ोन नंबर नोट कीजिए आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ पर। और आप हमें ईमेल के माध्यम से भी अपनी प्रतिक्रियाएँ, अपने सुझाव, यदि कोई प्रश्न आपके जहन में आते हैं तो ज़रूर आप लिख भेजिए। आप हमें ईमेल कर सकते हैं D T H dot class eleven at the rate C I T dot N I C dot I N पर। और हमारा YouTube channel N C R T official के लाइव चैट में जाकर आप अपने मैसेजेस, अपने सुझाव हम तक पहुंचा सकते हैं और इस सत्र से जुड़ सकते हैं। इस सेशन को शुरू करने से पहले हम साझा करना चाहेंगे बहुत ही इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन जी ट्वेंटी से related. We are proud that India assumed the G20 presidency and will convene the G20 Leaders Summit for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed to democracy and multilateralism, India G20 presidency would be a watershed moment in our history as it seeks to play a very important role by finding pragmatic global solution for the well-being of all, and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam or the world is one family. तो आइए अब रुक करते हैं हमारे सत्र की तरफ और शुरुआत करते हैं। आज का ये सत्र शीर्षक है हिंदी कहानी की कहानी, और रुख करते हैं हमारी एक्सपर्ट संध्या मैम की तरफ। मैम, हिंदी कहानी की कहानी, तो सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि कहानी क्या होती है, इसको हम किस तरह से परिभाषित करेंगे मैम?
कुसुम जी, हाँ, ये सबके मन में ज़रूर सवाल उठता होगा। हालांकि सभी कहानियाँ, जैसा कि आपने कहा कि सुनते पढ़ते रहे हैं बचपन से ही, बहुत से लोगों से सुनना और पढ़ना दोनों करते रहे हैं। आ, कहानी की परिभाषा अगर ठीक से देखी जाए तो कहानी की परिभाषा स्वयं कहानी होती है, क्योंकि इतनी तरह की कहानियाँ इस दौरान हमारे बीच आ चुकी हैं कि कोई एक परिभाषा में कहानी फिट नहीं बैठती है। लेकिन इतना ज़रूर कहा जा सकता है कि इसका जन्म कैसे हुआ, ये हम बता सकते हैं कि इसका जन्म जाहिर है गल्प, जिसको हम बांग्ला में गल्प कहते हैं, गप्प भी कहते हैं संस्कृत में, इसी तरह से हम लोगों को शॉर्ट स्टोरी इंग्लिश में कहते हैं, यूरोपियन स्टोरी को ख़ासतौर से वहाँ से शुरुआत हुई थी।
हम्म। जी। हम्म।
तो ये जो तमाम शब्द आए हैं, इनको अगर हम कहानी मानते हैं तो कहानी की शुरुआत कहीं ना कहीं कहने सुनने की एक बड़ी तीव्र इच्छा, मनुष्य ना बिना एक दूसरे से बातें किए रह नहीं सकता है, और बातें करने में कहानियाँ बनाना भी उसका स्वभाव होता है।
हम्म। हम्म। जी, बिल्कुल। हम्म।
जब कभी हम आपसे कहीं घूम के आकर के मिलेंगे तो आपसे कुछ ऐसी बातें करेंगे जो कहानी की तरह लगेगी।
हम्म।
मैं वहाँ का वर्णन करूँगी तो ऐसा लगेगा जैसे कहानी है।
जी। जी।
तो कहानी एक जन्म तो इसी से हुआ निश्चित रूप से, कहने सुनने की जो एक ख्वाहिश थी, इच्छा थी, उस ख्वाहिश को ही, और अलावों के बीच पहले अलाव जलते थे और उसके आसपास कहानियाँ गांव में कही जाती थी, खूब सुनाई जाती थी, तो वो कहानी का जन्म इस तरह से हुआ है।
हम्म। हम्म।
तो आप एक तरह से हम मान सकते हैं कि कहानी का जन्म इस तरह से हुआ है।
बिल्कुल, और कहानी बहुत ही पसंद की जाती हैं, बहुत ही पुरानी परंपरा है। तो मैम हम ये जानना चाहेंगे कि एक प्रश्न आता है मन में कि कहानी की शुरुआत तो हुई, लेकिन सबसे पहले कहानी कौन सी थी?
हाँ, खासतौर से हिंदी की, क्योंकि आज हम हिंदी की बात करेंगे।
जी। हिंदी की कहानी।
वैसे तो बांग्ला में, उर्दू में, हमारे भारत में भी ये परंपरा शुरू हो चुकी थी, लेकिन हिंदी में अगर मैं कहूँ तो बहुत से लोगों के अलग-अलग मत हैं।
हम्म।
जैसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, स्क्रीन पर आप देखें कि पहली कहानी जो दिख रही है अठारह सौ सतासी में आई थी। अठारह सौ सतासी में प्रणयिनी परिणाम नाम की किशोरी दास गोस्वामी की कहानी है यह। और इंदुमती कहानी किशोरीदास गोस्वामी की वह भी आई 1900 में। और दुलाई वाली कहानी बंग महिला यह भी 1907 में आई। राखी बंद भाई 1909 में आई। ये ये जो ऊपर की जितनी कहानियां मैंने बताई प्रणयनी परिणाम को छोड़कर 1900 से सरस्वती पत्रिका की शुरुआत हुई थी, हम सब लोग जानते हैं।
जी। हम्म।
सरस्वती पत्रिका के संपादक थे महावीर प्रसाद द्विवेदी। महावीर प्रसाद द्विवेदी के संपादकत्व में गद्य का बहुत विकास हुआ। कहानी यद्यपि बहुत नई विधा कह सकते हैं, क्योंकि यह उन्नीसवीं सदी, बीसवीं सदी के प्रारंभ से एक सर कह सकते हैं, बीसवीं सदी के प्रारंभ पे पहले दशक से इसकी शुरुआत आप मान सकते हैं।
हम्म। जी।
हालांकि गद्य की शुरुआत उत्तरार्ध में 19वीं सदी के हो गया था, शुरुआत हो गई थी।
हम्म।
और गद्य भी बहुत ज़्यादा परिपक्व गद्य बनाने में सरस्वती पत्रिका का बहुत योगदान रहा। ये पत्रिकाएं, ये कहानियाँ जिनका जिक्र कर रही हूँ, ये भी उनमें ही आई।
हम्म। जी।
इसी तरह से 1911 में जयशंकर प्रसाद की ग्राम कहानी आई, कानों में कंगना राजा राधिका रमन प्रसाद से की 1913 में आई, रक्षाबंधन कहानी 1913 में विश्व विश्वम्भरनाथ शर्मा कौशिक की आई। फिर इसी के साथ ही एक कहानी जो मैं इसमें डालना भूल गई हूँ, लेकिन मुझे याद है, ये 11 वर्ष वर्ष का समय, ये 1903 में आई थी, रामचंद्र शुक्ल ने लिखी थी।
हम्म। जी।
मैं रामचंद्र शुक्ल का जिक्र इसलिए कर रही हूँ कि रामचंद्र शुक्ल ने जब पहली कहानी का निर्धारण करते हुए कुछ बात लिखा और कहा, तो उस पहली कहानी के निर्धारण के समय उन्होंने यह बात ज़रूर कही कि आ, मैं इंदुमती को वो पहली कहानी मानने का कोशिश करते हैं, क्योंकि 1900 में वो आई थी, इसलिए उसको आ, वो मानते हैं, आ, कहते हैं।
हम्म।
लेकिन अगर कहा जाए कि ये सारी कहानियाँ जिनके नाम मैंने लिए, दुलाई वाली को छोड़कर, बंग महिला की कहानी को भी वो याद करते हैं और कहते हैं कि अगर ये किसी बांग्ला कहानी का प्रभाव नहीं है दुलाई वाली, तो निश्चय ही इसे हम मान सकते हैं हिंदी की पहली कहानी।
हम्म। हम्म।
ये रामचंद्र शुक्ल ने कहा है।
पहले कहानी। जी।
लेकिन अगर ठीक ठिकाने से देखा जाए तो पहली कहानी इन्हें कहना बहुत उचित इसलिए नहीं होगा कि ये सारी की सारी कहानियाँ इतिहास की वस्तु बन के रह गईं।
हम्म। हम्म।
ये कहानियाँ आईं, लेकिन ये कहानियाँ कहाँ चली गईं वो दिखाई भी नहीं पड़ती हैं।
जी।
शायद एक दुलाई वाली फिर भी पाठ्यक्रमों में बढ़ा पढ़ाई जाती है, दुलाई वाली को फिर भी लोग सुनते हैं और पढ़ते हैं, क्योंकि इसमें एक नयापन था।
हम्म। जी।
इसमें पर्दा प्रथा को लेकर के एक कहानी को बड़े हास्य और व्यंग्य की तरह से शुरू किया गया था, इसलिए एक अलग स्टाइल में, अलग शैली में ये कहानी शुरू हुई थी और हिंदी में ये छपी थी।
हम्म। हम्म। जी।
तो इसको अगर हम चाहें तो मान सकते हैं, लेकिन फिर भी ठीक ठिकाने की अगर कहानी जिसको कहते हैं कि पहली कहानी अगर माना जाए तो मान सकते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म।
उसने कहा था, उसने कहा था कहानी 1915 में सरस्वती में ही छपी थी और यह कहानी चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी है।
हम्म। जी।
आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे जो शुरुआत कैसे होती है उसको ही मैंने इसमें दिया है, सिर्फ शुरुआत का अंश दिया है।
हम्म।
उसने कहा था कहानी चंद्र शर्मा गुलेरी की 15 में ज़रूर आई, लेकिन इसके पहले दो और कहानियाँ चंद्रधर शर्मा गुलेरी लिख चुके थे, बुद्धू का कांटा और एक और कहानी सुना उनकी आई थी, दोनों 1911 में आ चुकी थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन इसके बाद जब उसने कहा था आई तो उन कहानियों का जिक्र भी ज़्यादा नहीं दिखाई पड़ता है, सुनाई पड़ता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा उसने कहा था पर लोगों का ध्यान गया।
हम्म। अच्छा। हम्म।
क्यों गया ध्यान, ये सोचने की बात है। इसमें क्या खास बात थी उसने कहा था मैं।
जी। हम्म।
इसका प्रारंभ ही देख लीजिए सबसे पहले, प्रारंभ कैसे होता है।
हम्म।
जब बड़े-बड़े शहरों की चौड़ी सड़कों पर घोड़े की पीठ चाबुक से धुनते हुए इक्के वाले कभी घोड़े की नानी से अपना निकट संबंध स्थिर करते हैं, कभी राह चलते पैदलों की आंखों के न होने पर तरस खाते हैं, कभी उनके पैरों की उंगलियों के पोरे को चींग कर अपने ही को सताया हुआ बताते हैं और संसार भर की ग्लानि, निराशा और क्षोभ के अवतार बने नाक की सीध चले जाते हैं। तब अमृतसर में उनकी बिरादरी वाले तंग चक्करदार गलियों में हर एक लड्डी वाले के लिए ठहर कर सब्र का समुद्र उमड़ा कर, बचो खालसा जी, हटो भाई जी, आने दो लाला जी, हटो बादशाह कहते हुए सफ़ेद फेटों, खच्चरों, बत्तखों, गन्ने और खोमचे और भारे वालों के जंगल में से राह खेते हैं। यह कहानी 1914 में आप 1915 में आई और 1914 में आप सब जानते हैं कि पहला विश्व युद्ध हुआ था।
हम्म। हम्म।
तो पहले विश्व युद्ध विश्व युद्ध का को भी इस कहानी में समाहित किया है, एक तरह से कह सकते हैं, क्योंकि युद्ध का दृश्य आता है इस कहानी में। यह कहानी प्रेम कहानी मानी जाती है, बलिदान की प्रेम, आदर्श प्रेम की बात कही इसमें कही गई है, प्रेम के बलिदान की कहानी इसको हम लोग मान सकते हैं।
हम्म।
आप देख सकते हैं कि इसमें महत्वपूर्ण बात क्या है कि कला का संयम इसमें दिखाई पड़ता है।
हम्म।
जो रामचंद्र शुक्ल ने ये बात कही है कि ये पहली बार इस तरह का जो अभी मैंने पिछली जो कहानियों के जिक्र किए उन कहानियों से अलग पहली बार इसमें कलागत संयम भी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
केवल विषय ही नहीं बदला है बल्कि कलागत संयम भी इसमें दिखाई पड़ता है।
हम्म। हम्म।
तो उस दृष्टि से ये कहानी अपने आप में बड़ी महत्वपूर्ण है। और मैंने पहले ही कहा कि प्रथम विश्व युद्ध 1914 में हुआ था और 1915 में ये कहानी आई थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
निश्चय ही उसका कहीं ना कहीं इसमें छाप दिखाई पड़ता है। और उस समय की महत्वपूर्ण बात यह है कि चंद्रधर शर्मा जैसे गुलेरी जैसे कहानीकार ने समकालीनता का भी परिचय दिया था इस कहानी को लेकर, क्योंकि आसपास हमारे क्या हो रहा है उस आसपास को अपनी कहानी का विषय बनाना ये अपने आप में बड़ा महत्वपूर्ण बात था।
हम्म। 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 जी।
केवल पौराणिक या परियों की कहानी नहीं थी, बल्कि आसपास को अपने कहानी में पहली बार स्थान देना उसको भी महत्वपूर्ण है।
हम्म। जी।
एक तो ये।
जी।
दूसरी जो महत्वपूर्ण बात उसने कहा था कि है वो है इस कहानी में स्थानीयता का बहुत सुंदर कह सकते हैं कि जिसको एक जिसको आप कह सकते हैं कि जैसे अमृतसर का मैंने अभी जिक्र किया, अमृतसर वाला जो शुरुआत पढ़ी कि अमृतसर के बाज़ार का वर्णन है, अमृतसर का बाज़ार में एक चहल पहल दिखा रहा है लेखक और उस चहल पहल से शुरुआत करता है कहानी का, और उसके बाद अचानक इस कहानी के जो नायक और नायिका हैं वो मिलेंगे एक दुकान पर।
हम्म। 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 जी।
ये ये कहे चहल पहल चलती है और इस चहल पहल के बाद वो एक नायक और नायिका एक दूसरे से मिलेंगे दुकान पर।
हम्म। जी।
तो कहानी की शुरुआत उन्होंने पूरा स्थानीयता का, अमृतसर का बाज़ार एकदम से कैसे वहाँ के लोग कैसे इको इक्के वाले कैसे एक दूसरे से प्यार से सम, जो संबोधन है, हटो बाजा जी, हटो हटो भाई साहब, हटो हटो भाई जी, खालसा जी, ये सारे आप देख पा रहे हैं संबोधन अपने आप में बड़ा महत्वपूर्ण है।
हम्म। हुँ। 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 जी।
<clears throat> तो ये अमृतसर बाज़ार की एक बहुत ही सुंदर वर्णन इसमें कवि ने किया और उसे शुरुआत की। इसीलिए मैं कह सकती हूँ कि ये पहली कहानी ऐसी थी जिसमें स्थानीयता का जो वर्णन था, उस स्थानीयता को आगे चल करके आप देख सकते हैं कि जो आंचलिक कहानियाँ कही जाती हैं ना, रेणु की कहानियों को हमने आंचलिक कहानियाँ कहा, तो आंचलिकता का जो पुट आगे की कहानियों में दिखाई पड़ता है, उसकी शुरुआत आप इस कहानी को मान सकते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी।
ये हमारे विद्यार्थियों को जानना चाहिए, ज़रूर ध्यान जाना चाहिए कि शुरुआत कहाँ से हुई।
हुँ।
स्थानीयता का उन्होंने जैसे अमृतसर बाज़ार का बिल्कुल स्थानीय एकदम ठेठ बाज़ार वहाँ का जो है वो उसका वर्णन कर देना।
हुँ। हुँ।
बिल्कुल उस उसके बाद इसी कहानी में आता है एक जिक्र जहाँ पे जहाँ जहाँ पर ये युद्ध का जर्मन सिपाही हैं, उनके बीच जो हमारे भारतीय सिपाही बैठे हुए हैं, वो सिख जो सिपाही हैं वो लोकगीत, पंजाबी लोकगीत वहाँ पर गाते हैं, तो फिर से एक स्थानीयता आती है।
हुँ। अच्छा।
और उसी कहानी में अंत में लहना सिंह मृत्यु के मृत्युशैया पर है, एक तरह से कह सकते हैं, युद्ध में ही, युद्ध के वहीं पर है, अपने गांव में नहीं है, लेकिन वो प्रलाप करता है, बहुत ही प्रलाप करता हुआ अपने साथी वजीरा सिंह सिपाही को वो कहता है कि तुम कीरत सिंह, कीरत सिंह आ गया क्या?
हुँ। हुँ। हुँ।
कीरत सिंह कोई गांव का उनका कैरेक्टर है जो अचानक उनको उस वक्त याद आता है मृत्यु के समय, और कहते हैं कीरत सिंह ये जो आम का पेड़ है, इस आम के पेड़ पर जो अब आम, अब की जो आम लगेंगे, आप चाचा भतीजा मिलके खाना इसको।
हुँ। हुँ। जी। हुँ। हुँ। हुँ।
पूरा प्रलाप करता है, मतलब गांव को याद करता है।
हुँ। हुँ।
ये भी एक कह सकते हैं स्थानीयता का ही बहुत सुंदर वर्णन।
जी। हुँ।
उस स्थानीयता को लेकर के जब लेखक आता है तो आप मान सकते हैं कि तीन जगहों पर का मैंने जिक्र किया, उन तीनों जगहों को देखते हुए लगता है कि उसने कहा था कहानी पहली बार जो कलागत संयम लेकर के आई, उस आ, कहानी ने एक नया स्वरूप भी दिया हमें, जिसे आंचलिक कहानियाँ हम कह सकते हैं।
हुँ।
बाद में चल करके आंचलिकता के का स्वरूप उससे विकसित हुआ।
जी, जी। तो यानी मैम अ, ये जो उसने कहा था, जो चंद्रधर शर्मा जी की ये जो कहानी है, तो मतलब इसमें काफ़ी विशेषताएँ थीं।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
आ, इसी को रामचंद्र शुक्ल ने कहा है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं।
हुँ।
आ, स्क्रीन पर देखिए, कलागत संयम और कुशल यथार्थ चित्रण का ये सबसे सुंदर नमूना था, ये रामचंद्र शुक्ल ने कहा।
जी। हुँ।
इसमें पक्के यथार्थवाद के बीच सुरुचि के चरम मर्यादा के भीतर, ध्यान रखिए, पक्के यथार्थवाद के बीच सुरुचि की चरम मर्यादा के भीतर भावुकता का चरम उत्कर्ष अत्यंत निपुणता के साथ संपुटित है।
हुँ। हुँ।
घटना इसकी ऐसी है जैसे बराबर हुआ करती है, पर उसके भीतर से प्रेम का एक स्वर्गीय स्वरूप झांक रहा है, निर्लज्जता के साथ पुकार या कराह नहीं रहा।
हुँ।
कहानी भर में कहीं भी कहीं भी निर्लज प्रगल्भता, वेदना की विभत्स निवृत्ति नहीं है। सुरुचि के सुकुमार से सुकुमार स्वरूप स्वरूप पर कहीं आघात नहीं पहुंचता। इसकी घटनाएं ही बोल रही हैं, पात्रों के बोलने की अपेक्षा नहीं। मैंने अभी एक घटना का आप जिक्र किया अमृतसर वाला, तो अमृतसर वाले उस घटना में आप देख सकते हैं वहाँ भी ये स्वरूप दिखाई पड़ता है, पूरी घटना बोल रही है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म।
हटो बाचा जी जब वो कहते हैं, हटो भाई जी, तो एक ऐसा लगता है जैसे वो पूरी की बुरी घटना उस कहानी में कै, कैसे कैरेक्टर्स आ रहे हैं और किनका जिक्र है, वो पूरा का पूरा वो पात्र बोलते हुए से, पा, पात्र की तरह बोलते हुए से वह अमृतसर का बाजार आ रहा है, दुकान आ रही है और बहुत कुछ आ रहा है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये अपने आप में महत्वपूर्ण है। आ, लेकिन इसके बाद आ, कहानी की इतने रंग रूप आए, ये अकेला नहीं, यहाँ से शुरुआत हुई, इसीलिए हम उसने कहा था को पहली कहानी मान सकते हैं, कह सकते हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म।
ऐसा नहीं अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग कहानी को माना है, लेकिन इस कहानी को ठीक ठिकाने की कहानी कहा जा सकता है, जिसमें कलागत संयम है, जिसमें भावुकता भी है, प्रेम भी है, बलिदान भी है, आदर्श भी है।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन इन सब का बहुत ही सुंदर ढंग से संगुफन किया गया है, बहुत संयमित ढंग से संगुफन किया गया है, तो अपने आप में महत्वपूर्ण है ये कहानी। और इसकी तेरी कुड़माई हो गई, ये, ये वाक्य तो इतना प्रचलित हुआ कि हर युवा के ज़ुबान पर तेरी कुड़माई हो गई, देखता नहीं मेरा ये शालू, वो जो नायिका कहती है, तो अपने आप में ही कहानी अप, अ, अ, बहुत ही खूबसूरत तरीके से आ जाती है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और इसमें कहीं भी नायिका और नायक के प्रेम को नहीं दिखाया गया है, सिंपल सिर्फ इतनी ही बात की गई है कि वह, अ, जब मिलती है लहना सिंह से, एक जगह सुबेदार, सूबेदार से शादी हो जाती है, सूबेदारनी बन जाती है और कहती है कि मेरे पति और मेरे बेटे की रक्षा करना, तुम सीमा पर हो, तुम रक्षा करना और वहाँ उन लोगों का ध्यान देना, और वो उन लोगों को बचाने में लहना सिंह अपना प्राण त्याग देता है।
हम्म। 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 हम्म।
लहना सिंह जो सूबेदारनी को कभी प्रेम करता है, कभी एक नज़र देखा है और प्रेम करता है, तो प्रेम का एकदम उत्कर्ष आप देख सकते हैं, चरम देख सकते हैं, जहाँ वह बलिदान कर देता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
यहाँ से शुरुआत होकर कहानी जो आगे बढ़ती है, अब मन में ख्याल आ रहा होगा हमारे दर्शकों को, हमारे बच्चों को, विद्यार्थियों को, कि यहाँ से फिर कहानी का कहाँ जा, कहाँ जाती है कहानी, प्रेमचंद तक जाती है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी।
ये हमें, हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि प्रेमचंद जैसा लेखक, आ, हमारे साथ आया उसके बाद, और प्रेमचंद जैसे लेखक, आ, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। प्रेमचंद का समय जो होता है 1880 से 1936, 1880 में उनका जन्म है और 1936 में मृत्यु हो जाती है।
जी। हम्म। हम्म।
आप उनकी कहानी पंच परमेश्वर 1916 में सरस्वती में आई, ये भी सरस्वती में आई।
हम्म। जी।
सरस्वती में बहुत सी कहानियाँ आई और ये प्रेमचंद की कहानी की शुरुआत इसकी कैसी की प्रेमचंद ने।
हम्म।
प्रेमचंद बहुत ही यथार्थवादी थे।
जी।
उनको तो बाद में उन्होंने खुद अपने लिए जो शब्द प्रयोग किया, आदर्शोन्मुख यथार्थवाद।
हम्म।
कहानी की शुरुआत पहले देख लीजिए, फिर मैं इस पर बात करती हूँ।
हम्म।
किसी गांव में शंकर नाम का <clears throat> एक कुर्मी किसान रहता था। सीधा साधा गरीब आदमी था, अपने काम से काम, न किसी से लेने में न देने में। एक दिन संध्या समय एक महात्मा ने आकर उसके द्वार पर डेरा समाया।
हम्म।
आ, इस कहानी में सवा सेर गेहूं का ये शुरुआत है। सवा सेर गेहूं कहानी की शुरुआत आप देख रहे हैं कि बिल्कुल आम, जैसे पुरानी हमारे यहाँ लोक कथाएं कही जाती थीं, एक प्राचीन कथा परंपरा जो हमारी थी भारत की, उस प्राचीन कथा परंपरा से मैं इस कहानी को आप देख सकते हैं, उसमें वो बातें दिखाई पड़ रही हैं।
हम्म। हम्म।
आ, इस कहानी में जो बात निकल करके आ रही है, आदर्शोन्मुख यथार्थवाद, आप कह सकते हैं कि प्रेमचंद का समय जो था लगभग कहानी लिखने की, कहानी की जो यात्रा थी लगभग 20 साल की यात्रा थी। 20 साल तक उनकी कहानी की यात्रा लगभग चली होगी।
हम्म। हम्म।
उस 20 साल के दौरान उन्होंने आदर्शोन्मुख यथार्थवाद से चलकर आलोचनात्मक यथार्थवाद तक की यात्रा की।
हम्म।
कहानी की शुरुआत बिल्कुल लोककथात्मक ढंग से हो रही है।
हम्म।
कहानी की शुरुआत बिल्कुल आ, कह सकते हैं कि आ, एक पुरानी प्राचीन कथा परंपराएं परंपरा थी, वह उससे हो रही है। प्रेमचंद पहले उर्दू में लिखते थे, हम सब जानते हैं।
हम्म।
प्रेमचंद उर्दू में लिखते थे, इसलिए उर्दू में लिखते के कारण उनके पास कहानी कहने का ढंग था।
हम्म।
पहले से वो उसमें काफ़ी मजे हुए थे।
माहिर थे, जी।
एक कहानी बल्कि उनकी आती भी है, दुनिया का सबसे अनमोल रतन।
हम्म।
आ, उस कहानी के बारे में मैं थोड़ा सा बता दूं दर्शकों को। दुनिया का सबसे अनमोल रतन जो कहानी थी वो पहले उर्दू में आई थी, बाद में हिंदी में आई थी। उस कहानी में एक नायक है दिलफिगार और दिलफरेब नाम की एक नायिका है, और दोनों एक दूसरे से प्रेम करते हैं। और उस कहानी में वो दिल फरेब जो है दिल, दिलफिगार को कहती है कि तुम से, से विवाह मैं तभी करूंगी जब तुम दुनिया का सबसे अनमोल रतन मुझे लाके दे दोगे। ये कहानी कहने की देखिए बिल्कुल पुरानी परंपरा है जो प्रेमचंद ने दी थी शुरुआत में।
हम्म। जी। हम्म।
और वो वो ढूंढता है, उसे कुछ समझ में नहीं आता है कि दुनिया का वो अनमोल रतन कहाँ से लाए।
हम्म।
जैसे ही वो कुछ नहीं मिलता है तो आत्महत्या करने जाता है, तब तक प्रकट होती है एक अजीम शख्सियत और वो उसको कहती है कि तुम जाओ, पूरब में एक देश है और उस पूर हिंदुस्तान उसका नाम है, उस पूरब देश में, में पूरब में हिंदुस्तान देश में जाओ, वहाँ तुम्हें वो दुनिया का सबसे अनमोल रतन मिलेगा।
हम्म। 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 जी।
और वो आता है, वहाँ युद्ध का पूरा दृश्य है, सारे क्षत विक्षत शव पड़े हुए हैं, लेकिन एक सिपाही कराहता हुआ वहाँ पर लेटा हुआ है।
हम्म।
उसकी कराह सुनकर वह वहाँ जाता है। सिपाही पूछता है तुम कहाँ से आए हो, वो बताता है।
हम्म।
तो वो कहता है तुम ऐसे समय पे आए हो कि मैं तुम्हारा आतिथ्य भी नहीं कर सकता, मैं तो इस समय मरणासन हूँ और आतिथ्य तुम्हारा नहीं।
हम्म। हम्म।
उसके घावों को वो छू करके भरने की कोशिश करता है, उस पर हमारा कुछ लगाने की कोशिश, पट्टी बांधने की कोशिश करता है।
हम्म।
तो एकदम से वो कहता है कि आ, नहीं, छोड़ दो इसे, खुला छोड़ दो, इस इस जगह पर जब गुलाम रहते हुए मैं क्यों जीना चाहूँगा, गुलाम धरती पर मैं नहीं जीना चाहूँगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी जितनी दूर मैं हूँ लेटा हुआ, बस यही धरती मेरी है और इस गुलाम धरती पर मैं नहीं रहना चाहूँगा।
जी।
और वो तुरंत से कहता है कि जय भारत माता, और उसके खून का फव्वारा निकलता है और वो फव्वारा जो निकलता है वो पहुँचता है, ले इसके ऊपर लेता है ये दिल फिगार, दिल फिगार नाम का जो नायक है, और वो लेकर आता है नायिका के पास और कहता है ये है दुनिया का सबसे अनमोल रत्न, जो अपने देश से इतना प्रेम करता है कि अपने प्राण तक त्याग कर देता है, तो ऐसा ये इससे अनमोल रतन दुनिया में हो नहीं सकता।
हम्म। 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 हो नहीं सकता।
तो ये कहानी कहने की जो एक कह सकते हैं फारसी परंपरा थी, ये जो उर्दू से आई थी, तो प्रेमचंद के यहाँ पहले से थी, लेकिन वो कहानी कहने की परंपरा हिंदी में जब आई तो बिल्कुल लोक कथाओं से जुड़ गई, जिसको मैंने अभी सवा सेर गेहूं का शुरुआत कहा कि किसी गांव में एक कुर्मी किसान रहता था।
हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो किसी गांव में, जैसे हम लोग कहते हैं ना, एक राजा था, एक रानी था, बड़ी दूर एक रा, राजा के तीन बेटे थे, ऐसी कहानी कहने की जो एक परंपरा रही, वो परंपरा से शुरुआत इन्होंने की।
हम्म। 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 जी।
तो यथार्थवादी कहानी, लेकिन इनके यहाँ आदर्श भी था, इनके यहाँ यथार्थ भी था, इनके यहाँ स्वतंत्रता संग्राम संबंधी कहानियाँ भी हैं, इनके यहाँ राष्ट्रीय आंदोलन भी आपको दिखाई पड़ेगा, लेकिन इनकी कहानियों की जो जान रही कह सकते हैं, केंद्र जो है वो भारतीय किसान और भारतीय किसान की पीड़ा, भारतीय किसान की पीड़ा ही इनकी कहानियों के केंद्र में रही।
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म।
और एक तरह से कह सकते हैं गांव को ही इन्होंने पात्र बना दिया पहली बार, क्योंकि गांव तो पहले कहानियों में आते नहीं थे।
हम्म। जी।
इसी तरह से आप कह सकते हैं कि यथार्थवादी कहानियाँ लेकर के आए।
हम्म।
और आप कह ये भी कह सकते हैं, आप लोगों का ध्यान जाना चाहिए कि आंचलिक कहानियाँ जो बाद में चल कर आई, जो वैसे मैंने कहा कि जिसका जिसकी शुरुआत उसने कहा था कि इसे आप मान सकते हैं, प्रेमचंद में वो स्थानीयता गांव के रूप में आई है, बिल्कुल यथार्थ गांव आया है पूरी तरह से।
हम्म।
लोगों का मानना है, बहुत से आलोचकों का कहना है कि प्रेमचंद के यहाँ जो गांव आया है वो प्रेमचंद के यहाँ आदर्श गांव आया है, वहाँ पूरी तरह से यथार्थ, बहुत ज़्यादा हम भीतर घुस करके नहीं कह रहे हैं, एक आदर्श गांव आया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए ज़रूरत थी कि आंचलिकता को हम आगे लेकर आए, बाद में चल करके इसी को बिल्कुल बारीक से बारीक चीज़ों को लेकर के लेखक आए, जिसमें मैं रेणु का नाम पहले नंबर पर लूँगी।
हम्म। हम्म। जी।
बहुत सारे लेखक आए।
जी, तो यानी प्रेमचंद तो मैम सब हम सभी वाकिफ़ हैं इनसे, उन्होंने कितनी सारी मश, इतनी सारी कहानियों के नाम पता है, जैसे कि आ, कफन है, सदगति है।
और कफन कहानी है जो बाद में चल करके इन्होंने लिखी, बल्कि मैंने कहा ना आदर्शोन्मुख यथार्थवाद से शुरू होकर आलोचनात्मक यथार्थवाद तक ये जाते हैं।
जी। हम्म। जी।
तो कहानी के लिए मानते ही हैं कि कहानी हृदय की वस्तु है, नियम की वस्तु नहीं है।
जी।
स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, नियम है और उपयोगी होने के लिए है। हृदय के दान में जब वे अनुपयोगी हो जाएं तब बेशक उन्हें उल्लंघनीय मानना चाहिए। प्रेमचंद ने जो ये बात कहानी हृदय की वस्तु ये कही, इस इस ये शुरुआत में ये बात जरूर कहते हैं कि कोई नियम एक नहीं रहेगा। जैसे शुरुआत उन्होंने उस तरह से लोक कथा की परंपरा से की, लेकिन बाद की कहानियां इनकी बिल्कुल अलग तरीके की दिखाई देती हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे मैंने आप आप देख सकते हैं, मैंने इसका शीर्षक ही दिया, tales of misery told enjoyable style.
हम्म। hmm. हम्म।
ये प्रेमचंद ने अपने एक नोटबुक में लिख कर रखा था, गम की कहानी मजे ले लेकर कर कहना।
हम्म। मजे लेकर। हम्म।
<laughs> तो मजे ले लेकर कहना, ये दो कहानियां उसमें मैं नाम इसका लेना चाहूंगी, पूस की रात और कफन।
हम्म। हम्म। हम्म।
पूस की रात 1930 में आई थी, कफन 1936 में आई थी।
हम्म।
1936 में ही प्रेमचंद की मृत्यु हो जाता है।
हम्म।
तो ये दोनों कहानियों में आ, ये दोनों कहानियों को आप पूरे तौर से एक जो यूरोपियन शॉर्ट स्टोरी थी और बांग्ला का गल्प था, इन दोनों से ये अलग है, हट करके है। वो नियम यहाँ लागू नहीं होता है।
हम्म। हम्म।
या आप जैसे कुछ लोग कहते हैं ना कि बांग्ला से यूरोप से होते हुए कहानी जो है यात्रा करते हुए बांग्ला में आई और बांग्ला से हिंदी में आई, लेकिन इसको पूरी तरह सही नहीं माना जा सकता है।
हम्म। हम्म। जी।
इसलिए नहीं माना जा सकता कि हमारे यहाँ जो कहानियाँ आई बिल्कुल अलग तरीके की कहानियाँ आई, बिल्कुल भिन्न कहानियाँ आई।
हम्म।
यहाँ पर मज़े ले लेकर इन्होंने गम की कहानी, आप पूस की रात को याद करो, पूस की रात में हल्कू नाम का किसान है, आप सबको ध्यान होगा बच्चों, आप लोग जानते होंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
हल्कू नाम का किसान है जो नीलगाय खा जाती है फसलों को, तो नीलगाय से बचाने के लिए पौष के महीने में, यानी बहुत ही ठंड का समय, उस ठंड के समय में वह मचान पर जाकर सो जाता है खेत में, बड़ी मुश्किल से चादर किसी तरह से एक पतली सी चादर ओढ़ते हुए सो जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
जब बहुत ठंड नहीं कटती है, एक, एक कुत्ता भी उसके पास है और वो लेके आता है पत्ता पत्ता जलाकर किसी तरह अपने शरीर को गर्मी देता है।
हम्म। हम्म।
और फिर जब गर्मी उससे थोड़ी सी मिल जाती है तो वो सो जाता है, उसको अच्छा लगने लगता है।
जी।
और कुत्ता भौंकता है अचानक, नीलगाय आ चुके हैं। कुत्ते को भौंकने का सुनकर भी हल्कू अपने मचान से उठता नहीं है।
हम्म।
वो जानता है, उसको लग रहा है कि नीलगाय आ गई जी, जिस नीलगाय के लिए वह बचाने के लिए खेत में रुका था, बावजूद इसके वह उठता नहीं है, ठंड के मारे सो जाता है।
हम्म। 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 उठता नहीं। हम्म।
और सो जाता है और सुबह उसकी पत्नी जब जगाती है तो कहती है सारी फसल नीलगायों ने खा लिया।
हम्म।
मैं तो वो कहता है कोई बात नहीं, अब ठंड में तो नहीं सोना पड़ेगा, ये अंत अंतिम है, अब हमें कम से कम इस ठंड में तो नहीं सोना पड़ेगा।
हम्म। जी। हम्म।
इसी को प्रेमचंद कहते हैं कि गम की कहानी मज़े ले लेकर।
मज़े लेकर।
ये दुख की कहानी है, लेकिन इसको मज़े लेकर कहना, इसमें भी मज़ा कि भाई ठीक है, कोई बात नहीं, चला गया तो चला गया, लेकिन अब मैं कम से कम हमें इस ठंड में सोना तो नहीं पड़ेगा।
हुँ। मज़े लेकर। हुँ। हुँ। जी।
बिल्कुल इसी तरह से कफन कहानी, कफन कहानी जो उनकी अंतिम कहानी है 1936 में आई थी।
हुँ।
उस कफन कहानी में भी आप देखेंगे कि आ, जो घीसू और माधव दो कैरेक्टर हैं, बुधिया है, बुधिया प्रसव पीड़ा से परेशान है, कमरे में प्रसव उसका चल रहा है और घीसू और माधव आलू भून भून कर खा रहे हैं और उन्हें कोई चिंता नहीं है कि बुधिया कहाँ वो आ, के परेशान है।
हुँ। हुँ। हुँ।
किसी तरह से बुधिया के सहारे ही वो उनका जीवन कटता रहा है अब तक, फिर भी फिर भी उस बुधिया की वो चिंता नहीं करते हैं क्योंकि बुधिया ही खाने का इंतजाम कर पाती है बावजूद इसके।
हुँ। हुँ। हुँ।
और अंत में कफन के लिए जो पैसे मिलते हैं दान में लोग लोगों से जुटाते हैं, उन कफन के पैसों को भी शराब पीकर खत्म कर देते हैं।
हुँ।
मतलब जीवन की क्षण भर की खुशी के लिए, उस क्षण भर की खुशी के लिए पूरा का पूरा वो जीवन न्यौछावर कर देते हैं एक तरह से।
हुँ। हुँ।
तो ये भी कहानी आ, इसी tales of misery told in joyful style के करीब थी, गम को बड़े मज़े मज़े लेकर के कहना।
जी।
तो ये दोनों कहानियाँ इस तरह से कहानियाँ उनके यहाँ चली, प्रेमचंद के यहाँ इस तरह से आती रही।
हुँ। बिल्कुल। तो मैम अब प्रेमचंद के बाद फिर कौन अ, से अ, आए लेखक?
आ, प्रेमचंद के बाद अगर मैं नाम लूँ तो मुझे लगता है कि हमें सबसे पहले जयशंकर प्रसाद को बाद भी नहीं कहना चाहिए, बल्कि थोड़े से ही समय के बाद वो आ गए थे, ज़्यादा समय नहीं, लगभग साथ साथ।
हुँ। जी। हुँ, हुँ।
तो प्रेम जयशंकर प्रसाद आ गए थे और जयशंकर प्रसाद अठारह सौ नवासी में इनका जन्म है, उन्नीस सौ सैंतीस में इनकी भी मृत्यु हो जाती है।
हुँ। जी।
प्रेमचंद 1936 में और ये 1937 में।
36 में और हुँ।
प्रेमचंद के कहानी संग्रह, जयशंकर प्रसाद के जो कहानी संग्रह आए, छाया, इंद्रजाल, आकाशदीप, ये कहानी संग्रह आए, ये जयशंकर प्रसाद की विशेषता रही।
हुँ। हुँ।
जयशंकर प्रसाद के बारे में मैं थोड़ी सी बातें पहले साथियों से कह लूँ, फिर मैं बताऊंगी कि उन्हीं की परंपरा में आगे चलकर सुदर्शन, विश्वम्बर शर्मा कौशिक, पांडे बेचन शर्मा उग्र, चतुरसेन शास्त्री, भगवती प्रसाद वाजपेयी आए।
हुँ। हुँ।
बल्कि बाद में कहा जाने लगा कि प्रेमचंद स्कूल एक है और एक प्रसाद स्कूल है।
हुँ। हुँ। हुँ।
प्रेमचंद स्कूल में आते हैं सुदर्शन और विश्वम्बर कौशिक, और उस प्रसाद स्कूल में हृदयेश और राय कृष्ण।
हुँ। हुँ।
तो मैं थोड़ा सा पहले प्रसाद के बारे में बता दूं कि प्रसाद की कहानियों की आप मतलब लोगों के मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि भाई प्रसाद और प्रेमचंद की कहानियों में क्या फ़र्क है, क्या प्रेम प्रसाद और प्रेमचंद की कहानियों आ, क्या सेम है, अलग एक ही तरह की हैं, दोनों एक ही शहर से आते हैं, बनारस से आए हैं, बावजूद आपको ध्यान देना देंगे आपकी इन कहानियों में बड़ी भिन्नता है।
हुँ। जी। हुँ। बिल्कुल। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
प्रेमचंद की कहानियों में और प्रसाद की कहानियों में बड़ी भिन्नता है, दोनों में बिल्कुल अलगाव है।
हुँ।
साथियों, आप जानते ही हो कि जयशंकर प्रसाद मूलतः कवि और नाटककार रहे हैं और कवि और नाटककार होने के नाते प्रसाद के यहाँ जो एक प्रगीत तत्व था, गीत तत्व कह सकते हैं, गीतात्मकता उनकी कहानियों में भी आया है, वो केवल कविताओं में ही नहीं आया है या नाटकों में ही नहीं आया है, वो गीत तत्व उनकी कहानियों में भी वैसे ही दिखाई पड़ता है।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
उनकी कहानियों में एक तरफ उनका गीत तत्व और दूसरा रोमांटिक रूप।
हुँ। हुँ।
रोमांटिक मैं इस अर्थ में कह रही हूँ कि केवल प्रेम की कहानियों के कारण नहीं कह रही हूँ, बल्कि इस अर्थ में कि उन्होंने जो कथानक उठाए हैं, उन्होंने जो पात्र लिए हैं, वो अक्सर इतिहास के पात्र होते हैं।
हुँ। हुँ।
अक्सर ऐसे पात्र होते हैं जो किसी अतीत के समय में कभी पैदा हुए होंगे, बिल्कुल आज के समय में नहीं।
हुँ, जी।
ऐसे ही पात्र आते हैं जैसे आकाशदीप उनकी कहानी।
हुँ।
आकाशदीप कहानी का जो पात्र है जलदस्यु, वो गिरफ्तार किए जाते हैं, उनके साथ चंपा भी गिरफ्तार की जाती है और एक राजा है जो इनको गिरफ्तार करता है। ये सारी पूरी कहानी बाद में वो प्रेम हो जाता है उस दस्यु के साथ चंपा का, तो चंपा दीप नाम से उस जगह को बसाता है और इस तरह से कहानी आगे बढ़ती है। तो जो जितने नाम आप सुन पा रहे हैं वो सारे के सारे नाम ऐतिहासिक या यूँ कह सकते इतिहास के किसी कोने से आए हुए हैं।
हुँ।
तो रोमांस भी है, रोमांटिक ढंग भी आपको दिखे दिखेगा, गीतात्मकता भी दिखेगी, प्रगीतात्मकता भी दिखेगी।
हुँ। जी।
और जयशंकर प्रसाद की एक कहानी गुंडा नाम से आई थी, जो पूरे तौर से स्थानीयता का वहाँ स्वरूप दिखाई पड़ेगा।
हुँ। जी।
बनारस का गुंडा पर केंद्रित है, एक तरह से कह सकते हैं।
हुँ।
और आपको बहुत महत्वपूर्ण बात है कि गुंडा शब्द जरूर है, लेकिन वो गुंडा नहीं है वो लड़का।
हुँ। अच्छा।
वो लड़का जो बनारस में जब गुंडा शब्द का प्रयोग किया जाता है ना, तो वहाँ विलेन विलेन के अर्थ में गुंडा नहीं होता है, वहाँ कोई खलनायक के रूप में गुंडा नहीं होता है।
हुँ। हुँ। हुँ।
वो गुंडा कहलाता है जो सामान्य चलन से थोड़ा अलग हट जाता है।
अच्छा।
यानी राजा उसका अगर उसका पिता राजगद्दी पर है तो वो राजगद्दी न संभाल के सामान्य जीवन जीने लगे।
हुँ। हुँ।
वो किसी सामान्य स्त्री से न प्रेम करके वो किसी वेश्या से प्रेम करता है।
हुँ।
इसको आमतौर पर वहाँ उस समय गुंडा कहा गया।
हुँ।
तो बनारस में जब गुंडा शब्द प्रयोग किया जाता है किसी के लिए तो वो खलनायक नहीं होता है, विलेन नहीं होता है।
हुँ। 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 हुँ।
महत्वपूर्ण बात है, वह एक बहुत अच्छा एक बड़ा कैरेक्टर होता है, बहुत ही कह सकते हैं प्रेम की दुनिया का बहुत ही बड़ा बादशाह जैसा होता है।
हुँ। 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 हुँ।
तो ऐसे कैरेक्टर को गुंडा के रूप में प्रयोग किया जाता है और अब भी बनारसी गुंडा उस रूप में मशहूर है।
हुँ। हुँ।
हाँ, बाकी भारत के लोग शायद इस बात को ना समझ पाएँ, जो बनारस में नहीं रहा है, बनारस को नहीं देखा है, वो इस बात को नहीं समझ पाएगा कि गुंडा का एक ही अर्थ अर्थ भी हो सकता है।
हुँ। हुँ। जी। हुँ, बिल्कुल।
तो गुंडा उनकी कहानी महत्वपूर्ण थी।
हुँ।
तो बाकी इसी की परंपरा में सुदर्शन, मैंने जैसा नाम लिया था, विश्वम्भर कौशिक और ये सारे लोग आते चले गए, चतुरसेन शास्त्री, भगवती प्रसाद वाजपेयी, ये लोग आते चले गए।
हुँ। मैम एक प्रश्न आता है कि आपने प्रेमचंद अ, जी का भी ज़िक्र किया, जयशंकर प्रसाद जी का भी ज़ि- ज़िक्र करा, तो प्रेमचंद की परंपरा में और कौन से कहानीकार आए वो भी हम जानना चाहें।
प्रेमचंद की परंपरा में सुदर्शन, अब सुदर्शन का नाम सभी जानते हैं, हार की जीत कहानी किसने नहीं पढ़ी होगी।
जी। हुँ। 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 जी।
यथार्थवादी कहानी, हार की जीत में आपको सबको पता है कि घोड़ा कैसे वो वापस लौटा देता है और वह तो ये अपने आप में महत्वपूर्ण बात है।
हुँ। हुँ। जी।
तो सुदर्शन की हार की जीत सबको पता है और इस तरह की आदर्शवादिता, इस तरह का यथार्थ जो प्रेमचंद के यहाँ दिखाई पड़ता है वो सुदर्शन के यहाँ भी दिखाई पड़ता है, विश्वम्भर कौशिक के यहाँ भी दिखाई पड़ता है।
हुँ। जी। हुँ।
तो उस परंपरा में आगे बढ़े ये लोग। और प्रसाद की परंपरा में मैंने बताया कि हृदयेश, राय कृष्ण जैसे कहानीकार आए, लेकिन प्रेमचंद की परंपरा में ही अगर आप आगे कहें तो जैनेन्द्र भी आते हैं।
हुँ। हुँ। जी। जी।
जैनेन्द्र के बारे में हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। जैनेन्द्र भी प्रेमचंद की परंपरा में ही, ठीक है कि वो उससे अलग हैं, बहुत सी चीज़ें कहानियाँ उसमें अलग दिखेंगी, लेकिन जैनेन्द्र कुमार को इसलिए मैं कहूँगी कि वो उनके बहुत साथ रहे हैं, प्रेमचंद के कह सकते हैं सानिध्य में रहे हैं।
हुँ। जी।
सानिध्य में रहने के कारण उनमें बहुत कुछ साम्य भी दिखाई पड़ेगा। प्रेमचंद जहाँ गांव में झांकते हैं, गांव के चरित्रों को उठाते हैं, गांव का वर्णन करते हैं, जैनेन्द्र कुमार मन के अंतर्मन में झांकते हैं।
हुँ।
प्रेमचंद भी गांधीवादी लेखक कहे जा सकते हैं, क्योंकि गांधीवाद उस समय चरम पर था ही।
हुँ।
गांधी अफ्रीका से लौट आए थे, सबको पता है, असहयोग आंदोलन और ये सब बहुत तेज़ी से चल रहा था।
हुँ। जी।
तो गांधी का जो ये समय था इसने सबको प्रभावित किया, प्रेमचंद को सबसे ज़्यादा, क्योंकि गांधी भी गांव की तरफ उसके बाद गए थे, गांव का दौरा किया था उन्होंने।
हुँ।
प्रेमचंद ने भी गांव को खूब बारीकी से देखा था और अपनी कहानियों में उसे उकेरा था। तो सीधे सीधे कह सकते हैं गांधी से प्रेमचंद ने ये लिया, लेकिन आ, आ, जैनेन्द्र कुमार ने भी गांधी से लिया, लेकिन ये नहीं लिया, गांधी से अंतर्मन में झांकना देखा उन्होंने, सीखा उन्होंने।
हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा।
गांधी से उन्होंने गांव और उसका उसको नहीं देखा, बल्कि मन के भीतर झांकना, ये जो अंतर्मन की बात गांधी कहते थे, उस अंतर्मन में झांकना, जैनेन्द्र तो गांधीवादी रचनाकार माने ही जाते हैं, वो उन्होंने उनसे सीखा।
हुँ। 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 हुँ, हुँ, हुँ।
ये अपने आप में बड़ा महत्वपूर्ण है।
हुँ। जी।
जानवी नाम की उनकी एक बड़ी मशहूर कहानी, उनकी सारी कहानियों में दिखाई पड़ेगा।
हुँ।
जानवी नाम की कहानी में जब वो नायिका छत पर जाती है, बिल्कुल सामान्य नहीं दिखाई पड़ेगी क्योंकि समाज उसको पागल कहेगा, लेकिन वो उस दौर वहाँ जाती है और छत पे जाके रोटियां खिलाती है कौवों को, कौवों को बोलती है कौवों आओ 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 बुलाती है, और उसके बाद गाती है कि कागा चुन चुन खाइयो, चुन चुन खाइयो मांस, दो नैना मत खाइयो पीऊ मिलन की आस।
हुँ। हुँ।
वो प्रेम का ही एक वो है।
हुँ।
तो विफल होने के कारण जब वो कहती है कि मेरी आंखों को, ये मीरा का है, ये दो मीरा का ये, तो मीरा की इस पंक्तियों को वो दोहराती है कि मेरी आंखों को खा ले, दो नैना मत खाइयो, सब कुछ खा लेना, मेरा मांस खा लेना जब मैं ख़त्म हो जाऊंगी तो, लेकिन मेरी आंखों को मत खाना।
हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ।
क्यों?
हुँ।
क्योंकि ये आंखें तब भी इंतज़ार कर रही होंगी पिया का, प्रिय, उसके अपने प्रिय का इंतज़ार कर रही होंगी, इन आंखों को तब भी छोड़ देना, हो सकता है कि उसके बाद ही मुलाकात हो जाए।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो ये इस तरह का रोमान रोमांटिक स्वरूप जरूर उनके यहाँ दिखाई पड़ता है। जैनेन्द्र के यहाँ एक और बात दिखाई पड़ेगी।
मनोवैज्ञानिक लेखक इनको कहा जाता है, मनोविश्लेषणवादी लेखक कहा जाता है।
जी। हम्म।
घटना बहु-, बहुलता इनके यहाँ खूब दिखाई पड़ती है, लेकिन ये सारी घटना बहुलता मानव के अंतर्मन की को ही उकेर करके बाहर लाती है।
हम्म। हम्म।
तो जैनेन्द्र के यहाँ यद्यपि इनको मनोवैज्ञानिक और मनोविश्लेषणवादी कह करके सीमित कर दिया जाता है, लेकिन देखना चाहिए कि केवल मनोविश्लेषण इसको, इसको करके हम एकांगी स्वरूप उनका देख पाते हैं।
हम्म।
हमें देखना चाहिए कि इसके, इसके अतिरिक्त भी उन्होंने केवल यह नहीं, केवल मनोविश्लेषणवादी या फ्रायड से प्रभावित होकर के नहीं लिखा है, बल्कि इनके यहाँ और भी बहुत बातें हैं जिसे देखने की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म। जी। तो मैम ये तो हुए स्वतंत्रता से पहले के कहानीकारों की कहानियों की विशेषता।
तो हम्म, हम्म।
तो स्वतंत्रता के बाद के जो कहानीकार थे उनकी क्या विशेषता थी मैम?
और मुझे लगता है इससे पहले मैं थोड़ा सा यशपाल और अज्ञेय के बारे में भी दो चार लाइन कह करके फिर मैं वहाँ आती हूँ।
जी। जी, बिल्कुल। बिल्कुल।
यशपाल और या अज्ञेय जो है चौथे दशक के कहानीकार, संक्रांति काल के कहानीकार मान सकते हैं।
हम्म। हम्म।
यशपाल मार्क्सवादी कहानीकार माने जाते हैं और अज्ञेय यथार्थवादी कहानीकार माने जाते हैं।
जी। हम्म।
इन्होंने मान, मानव मन की कहानियाँ भी कही हैं। यशपाल के मार्क्सवादी कहानीकार इसलिए मैं कह रही हूँ इनको कि इनका एक इनकी एक कहानी है दुख का अधिकार। दुख का अधिकार कहानी में आप विद्यार्थियों ने चूंकि पढ़ा होगा, मैं उन्हीं कहानियों का जिक्र कर रही हूँ कि ज़्यादातर उन्होंने जो पाठ्यक्रमों में पढ़ा हो।
हम्म। हम्म।
तो दुख का अधिकार कहानी को आप लोगों ने पढ़ा होगा, आपको ध्यान होगा कि इसमें एक, एक महिला है, एक लड़की जो जिसका बेटा मर जाता है और वो, वो सब्जी बेचने वाली महिला है और अगले दिन ही वो बाजार में आ जाती है सब्जी लेकर बेचने।
हम्म।
उसको देखकर सब लोग हंसते हैं कि अरे इसका, इसका बेटा अभी कल ही मरा, इसको इतनी चिंता भी नहीं है, अपने बेटी का शोक भी नहीं मना रही है और ये आकर के बाजार में सब्जियां बेच रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके थोड़े दिन पहले एक बहुत धनी महिला का जिक्र आता है उसी कहानी में, वो शोक मनाती है, बहुत कई दिनों तक शोक मनाती है।
हम्म। हम्म।
शोक मनाना भी उनके यहाँ एक उत्सव की तरह होता है।
हम्म।
तो इस कहानी में यही आता है कि शोक मनाने का अधिकार भी केवल अमीर के यहाँ है, गरीबों को शोक मनाने का अधिकार भी नहीं है, क्योंकि उनके पास समय नहीं है कि वो छोड़ सकें कि हम चार दिन पंद्रह दिन शोक मनाएंगे, महीना भर शोक मनाएंगे, ऐसा वो नहीं कर सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
उन्हें अगले दिन ही रोटी की जुगाड़ में जुट जा, जुट जाना पड़ेगा।
हम्म। जी।
तो मानव जीव, मा-, अमीरी गरीबी के भेद को भी उन्होंने देखा, समाज में के जो भेद थे, अलग वर्ग भेद थे, उसको भी उन्होंने दिखाया है, जाति के भेद को भी दिखाया है। उन्होंने इस तरह के बहुत सारे भेदों को यशपाल ने दिखाया।
हम्म। हम्म, हम्म।
अज्ञेय ने भी अ, बिल्कुल अ, नए ढंग से कहानी शुरू की। आप अगला पेज पर देखें, एक उनकी कहानी है रोज, अज्ञेय की। रोज कहानी का एक ही जो नायिका है, मालती नाम है उसका, नाय, नायक और ना, ये मालती दोनों एक ही क्लास में पढ़ते हैं। जब वो उसके बाद वो अलग हो जाते हैं और उसकी नायिका की शादी हो जाती है और बहुत ही चुलबुली सी लड़की होती है वो मालती, चुलबुली सी, बहुत ही हंसने वाली।
हुँ, हुँ।
और वो लड़की से एक दिन किसी जहाँ जिस शहर में वो रहती है, पहाड़ के किसी एकांत से जगह में, उस जगह पर इस नायक को जाना पड़ता है तो मालती के घर जाता है। और जब घर जाते हुए उसका जो अनुभव है, यहाँ उसका वर्णन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। स्क्रीन पर देखिए, दोपहर में उस सूने आंगन में पैर रखते ही मुझे ऐसा जान पड़ा मानो उस पर किसी शाप की छाया मंडरा रही हो। उसके वातावरण में कुछ ऐसा असह्य, अस्पृश्य, किंतु फिर भी बोझिल, प्रकंपमय और घना सा फैल रहा था। वातावरण का जो वर्णन यहाँ हुआ है, आगे का ये रोज कहानी का है शुरू, जब वो कदम रखता है।
हुँ।
वातावरण का अनुभव इससे पहले हिंदी कहानियों में नहीं दिखाई पड़ता था।
हुँ।
आ, आप देखिए कि बाजार का वर्णन है, स्थान का वर्णन, गांव का वर्णन है, ये सब दिखाई पड़ेगा।
हुँ, हुँ।
लेकिन वातावरण का वर्णन ये जो पहली बार आया है कि दोपहर के उस सूने आंगन में, इस तरह का प्रयोग ये पहली बार अज्ञेय ने रोज कहानी में इसमें किया है।
हुँ, हुँ। जी।
इस कहानी को गैंग्रीन नाम से भी कहीं कहीं पर दिया गया रहता है।
हुँ।
असल में ये लड़की जो कभी पढ़ने में जिसका दिल की दिलचस्पी नहीं है, जो चुलबुली सी है, खेलती रहती है, वो लड़की मालती, उसको नायक देखता है कि निरंतर क्या करती है, पानी आता है, पानी का समय तीन बजे अगर है तो तीन बजते ही वो कहती है पानी आ गया, बस दो चार डायलॉग कहती है, सुबह हो गई, और जैसे ही घंटा बजता है घड़ी का, सुबह हो गई, घंटा बजता है शाम हो गई, ये तीन चार वाक्य ही वो बोलती है।
हुँ। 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 हुँ।
और झाड़ू लगाते समय एक कतरन भी अगर उसे मिल जाता है तो उस कतरन को वो पढ़ती है।
हुँ। हुँ, हुँ।
नायक देख के दंग रह जाता है कि जिस लड़की को पढ़ने में कोई दिलचस्पी नहीं थी अपने स्कूली समय में, कॉलेज के समय में, वो लड़की आज एक कतरन को भी, जो झाड़ू में कतरन आ जाता है, उस कतरन को भी पढ़ती है।
हुँ। हुँ, हुँ।
मतलब ये जो सूनापन, ये जो अकेलापन, इसको वहाँ बहुत अच्छे से उकेरा गया है।
हुँ। हुँ।
और ये एक गैंग्रीन की, गैंग्रीन एक रोग होता है जिसमें कई बार पैरों में अगर चोट लग, चोट में भाव घाव न भरे तो पैर को काटना पड़ता है।
जी। हुँ।
तो बाद में इसको रोज़ कहानी से, रोज़ नाम से खुद अज्ञेय ने ही इसको कई जगह संकलित किया है।
हुँ। जी, बिल्कुल, बहुत ही सुंदर।
तो ये महत्वपूर्ण बात है, ये देखने की बात है।
हुँ।
इसके बाद अगर आप देखना चाहें तो उसके बाद भगवती चरण वर्मा, उपेंद्र नाथ अश्क आते हैं, निराला आते हैं, विश्व प्रभाकर आते हैं, अमृतलाल नागर आते हैं, रांगेय राघव आते हैं। इस चौथे और पांचवें दशक में एक कहानी का बड़ा संसार आप कह सकते हैं फैलाव हुआ, क्योंकि ये सारे लेखक आए और बहुत एक विस्तार कहानी का देख सकते हैं।
हुँ, हुँ।
और ये विस्तार इसलिए भी दिखाई पड़ता है कि द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस में, तो मैंने प्रथम विश्व युद्ध उसने कहा था, मैं कहा था कि उसका एक दिखाई पड़ता है।
हुँ। जी। हुँ। हुँ, हुँ। जी, बिल्कुल।
द्वितीय विश्व युद्ध के कारण उसमें भारत की जो स्थिति उसके कारण बनी और उसकी विभीषिकाओं को इन कहानियों में खूब अच्छे से उकेरा गया।
हुँ।
इन लोगों ने, इन कहानीकारों ने खूब अच्छे से उकेरा, क्योंकि एक तरह का जो स्थिति, अ, खरा, खराब स्थिति बनती चली जा रही थी, चौथे पांचवें दशक की कहानियों में ये बातें देखने को मिल जाती हैं।
जी। हुँ।
इसी के आगे अगर कहें, अगर कहें तो 1942 में, उसके बाद 1942 में अगस्त क्रांति होती है।
हुँ। हुँ।
तो 1942 की अगस्त क्रांति या बंगाल का अकाल 1943-44 में होता है। तो 1943-44 में बंगाल का अकाल और जो अगस्त क्रांति, भारत छोड़ो आंदोलन जिससे जिसको हम लोग जोड़ते हैं, तो सब अंग्रेजों भारत छोड़ो, अंग्रेजों भारत छोड़ो का जो नारा चल रहा था, उस अगस्त क्रांति, तो इन दोनों ने बड़ा प्रभाव डाला कहानी पर।
हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ।
इन दो इस, इन परिस्थितियों ने, साथियों मैं जब बार बार ये ऐतिहासिक घटनाओं को कह रही हूँ तो समय का कहानी में बड़ा महत्व होता है, ये ध्यान रखना चाहिए कि जो उस समय का काल होता है वो काल जाने अनजाने कहानियों में आता चला जाता है, और वो जो भी लेखक ऐसा कर पाता है, उन्हें ले पाता है, मान के चलिए कि वो लेखक ज़्यादा सचेत और सजग लेखक है और वो अपने समय के साथ चलने वाला लेखक रहा है।
हुँ। जी। हुँ। हुँ। जी।
तो इन लेखकों ने, इन, इन कहानीकारों ने उसको लिया, उन्हें से इसका प्रभाव जो पड़ा, क्योंकि इस, इस, इसके कारण स्थितियां बदल रही थीं, एक तरह का आदर्शवाद दूसरी तरह का एक राजनीतिक रुख ले लिए, लेने लगी कहानी, कह सकते हैं कि राजनीति भी कहानी में आने लगा।
हुँ। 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 जी।
बंगाल का अकाल आ गया, भूख आ गया, पीड़ा आ गई, तो ये सारी चीज़ों कहानियों का हिस्सा बनने लगी, ये पात्र की तरह आने लगे कहानियों में, तो ये बदलाव हुआ।
हुँ। जी। नहीं बिल्कुल, यानी कहानी सिर्फ़ कहानी ना होकर उससे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है।
बिल्कुल,
वहाँ की सामाजिक, वहाँ की राजनीतिक दशा के बारे में पता लगता है, उस समय क्या प्रचलित था, ये सारी बातें हमें पता लगती हैं।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
तो आ, इसके बाद स्वतंत्रता का जो अभी आपने सवाल किया था कि स्वतंत्रता के बाद की कहानियाँ, आ, इसको हम लोगों को इस तरह से देखना चाहिए।
हुँ। हुँ। जी।
आ, छठा दशक जो है ना, नई कहानी जिसे हम लोग कहते हैं, नई कहानी का दौर आया।
हुँ।
नई कविता सबने सुनी होगी, आप लोगों ने पढ़ा भी होगा। तो नई कविता के दौर पर नई कहानी का चलन आया, नई कहानी बिल्कुल हमारे आने लगी।
हुँ।
अब नई क्यों ये हुई भाई, क्या हुआ इसमें नया, ये ऐसी क्या चीज़ें हुई, चलिए हम थोड़ा सा इसको भी जान लेते हैं।
हुँ। बिल्कुल।
आज़ादी मिल चुकी थी, स्वतंत्र, ठीक है, 1947 में आज़ादी मिल चुकी थी, देश का विभाजन हो चुका था, पाकिस्तान से युद्ध हो चुका था, एक तरह से आप कह सकते हैं।
हुँ। जी। हुँ।
तेलंगाना की सशस्त्र किसान क्रांति हो चुकी थी और उसमें सरकार का बेरुखापन भी देख लिया था जनता ने कि कैसे सरकार उनके लिए सहायक नहीं है, उस समय की सरकार, तत्कालीन सरकार।
जी। हुँ। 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 जी।
आ, ये, और लाखों लोग इसमें मारे गए थे, लाखों लोग बेघर हुए थे।
हुँ। हुँ।
पाकिस्तान के विभाजन को कौन नहीं जानता है, भारत और पाकिस्तान के विभाजन।
जी। हुँ।
तो लाखों लोग विभाजन के का संकट झेल रहे थे, बेघर हुए बहुत से लोग, बहुत से लोग मारे गए, लेकिन लाखों लोग, बल्कि कह सकते हैं कि इस बीच धीरे धीरे कह सकते हैं तीस चार कई लाख लोग जो ये जो सशस्त्र तेलंगाना की सशस्त्र क्रांति थी उसमें मारे गए थे।
हुँ। हुँ।
लेकिन इन सबने एक मिल करके एक नया ये नया भारतीय रच रहे थे, क्योंकि जब स्थितियाँ परिस्थितियाँ बदलती हैं और परिस्थितियाँ जब खराब होता प्रतिकूल होती हैं तो ध्यान रखिए उस समय एक नवनिर्माण भी हो रहा होता है।
हुँ। हुँ।
एक तरफ ध्वंस, दूसरी तरफ नवनिर्माण।
निर्माण।
इसी को निराला ने बहुत सुंदर ढंग से कहा है, पत्रोत्कंठित जीवन का विष बुझा हुआ है। जो आपने पेड़ पर कभी देखा होगा ना, बिल्कुल सूखे पेड़ पर एक छोटी सी पत्ती निकल आई है, मतलब जिजीविषा इतनी ताकतवर है कि सारी चीजों को भूल कर वो जीने की कला सिखा देती है और बाहर हाँ
हुँ, हुँ। हुँ। बिल्कुल, एक तरफ तो सूखे पत्ते होते हैं और उसी में एक अ, पत्ता हरा-भरा छोटा-सा कोपल।
बिल्कुल। तो एक तरफ इस तरह की विभीषिका थी और इस तरह की स्थितियां थी, दूसरी तरफ स्वतंत्रता के बाद इनने बहुत खराब स्थितियां पैदा कर दी थी।
जी। हुँ। जी। हुँ।
देश तो आज़ाद हो चुका था, लेकिन इन स्थितियों ने अभी पीछा नहीं छोड़ा था, ये स्थितियां थी हमारे सामने।
हुँ। जी।
तो सशस्त्र क्रांति हुई और बहुत सारी चीज़ें हुई। तो ये इन इन स्थितियों ने एक देश का नया नया देश निर्मित किया, नए देश का नया निर्माण हुआ, नव निर्माण हुआ आप कह सकते हैं।
जी। हुँ। हुँ।
तो नव निर्माण के बाद आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जो लेखक हमारे सामने आते हैं, रांगेय राघव, फणीश्वरनाथ रेणु, द्विजेंद्रनाथ मित्र निगुण, भीष्म साहनी जैसे लेखक आते हैं जिनकी तमस बहुत ही मशहूर उपन्यास रहा है।
हुँ। जी, बिल्कुल। और तमस पे एक सीरियल भी बना था।
हाँ जी, हमारे विद्यार्थी इसको खूब अच्छे से, क्योंकि जिसमें एक अंग्रेज आता है साहब और वो उसके कारण घर में सब कुछ जो पुरानी चीज़ें हैं वो ढक ढूक दी जाती हैं कि अंग्रेज आने वाला है खाने के लिए, ढक ढूक दी जाती हैं, लेकिन वह मैं उसकी माँ दुशाला बन रही है उसको भी पीछे कहीं रख दिया गया है, उसको भी कि भाई आप सामने मत आना।
हुँ, जी। हुँ। हुँ। अच्छा। हुँ। हुँ। हुँ।
लेकिन वो अंग्रेज उसकी माँ के पास ही जाता है और वो फुलकारी का काम कर रही होती है और फुलकारी का उसको देखता है तो कहता है ये इतना खूबसूरत फुलकारी है माता जी, ये तो मतलब जब माँ को वो, वो अंग्रेज कह सकते हैं कि उसको उसकी सराहना करता है, तब इनको महसूस होता है कि अरे जिनको हम पीछे हटा रहे थे ये हमारे लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं।
हुँ। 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 हुँ।
तो उसमें एक नए ढंग की चीज़ आई थी कि अंग्रेज़ों के कारण किस तरह का हम लोगों का एक दिखावा का संसार आ रहा था, ये नया भारत बन रहा था, ये नए भारत का उदय था।
जी। हुँ। अच्छा। जी।
कृष्णा सोबती की कहानियाँ आई बहुत सी, कृष्ण बलदेव वैद आए, राम कुमार, कमल जोशी, लक्ष्मी नारायण लाल आए, हरशंकर परसाई, मोहन राकेश, अमरकांत, उषा प्रियंवदा, निर्मल वर्मा, मार्कंडे, ये कमलेश्वर, शेखर जोशी, शिवप्रसाद सिंह, धर्मवीर भारती, रघुवीर सहाय, मनोहर श्याम जोशी, शैलेश मटियानी, बहुत से ऐसे लेखक आए।
हुँ। हुँ। जी।
और ये आए क्यों? क्योंकि प्रतीक, कल्पना, निकष, कहानी नामक पत्रिकाएं उस दौर में आई और इन, इनके कारण ये कहानी हमें, ये, ये इन, इन लेखकों का को पढ़ने को मिला, इन लेखकों को सुनने को मिला, इन लेखकों की भाषा से परिचित हुए हम, उनकी सादगी और को जाना, जो भीष्म साहनी के यहाँ एक सादगी है दिखाई पड़ेगा, रामकुमार वर्मा के यहाँ मर्मस्पर्शी करुणा दिखाई पड़ेगी, तो अलग अलग लोग, निर्मल वर्मा ने भाषिक संवेदनशीलता दिखाई पड़ेगी, बिल्कुल भाषा के साथ वो खेलते हैं, कवि की तरह खेलते हैं।
हुँ। हुँ। जी। हुँ। हुँ। जी। हुँ, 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 हुँ।
तो ये सब कुछ अमरकांत ने भी बहुत सुंदर, अ, व्यंग्य किया है, हरिशंकर परसाई ने तो सामाजिक व्यंग्य किया ही है, हरिशंकर परसाई के यहाँ तो ये सामाजिक व्यंग्य खूब दिखाई पड़ेगा।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो ये सारा कुछ उस समय दिखाई आपको पड़ेगा। ये स्वतंत्रता के बाद जो हमारा देश बन रहा था, हमारा भारत बन रहा था, उस भारत की कहानियाँ थीं जो इन लोग, बहुत से कहानीकार आए, बहुत तरह की कहानियाँ आई और सब एक तरह के नहीं थे, सब में एक अलग-अलग।
हुँ। जी। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
तो इन सारी कहानियों को जानना एक तरह से भारत को जानना है <laughs> एक तरह से, क्योंकि कहा मैं साहित्य को पढ़ना, साथियों, साहित्य को पढ़ना केवल साहित्य को पढ़ना नहीं होता है, साहित्य के साथ-साथ हम कहीं ना कहीं भारत के इतिहास को भी पढ़ रहे होते हैं।
हुँ। बिल्कुल। हुँ। जी।
तो इस साहित्य में सबसे सुंदर तरीके से इतिहास आता है, बहुत अच्छे तरीके से आता है।
हुँ, हुँ। बिल्कुल।
तो ये भी अपने आप में इन कहानियों में दिखाई पड़ेगा। निर्मल वर्मा के जो आत्मा के डिटेक्टिव कहानी थी, अब आप देखिए ये उसी समय की, क्योंकि ये एक नया भारत जो हमारे सामने आया, इस दौर में महिला लेखन भी शुरू हुआ।
हुँ, हुँ।
चांद किरण सोनरेखसा भी आई, आप देखेंगे होमवती आई, सुभद्रा कुमारी चौहान आई, ये, ये लोग भी लिख, काफ़ी लगातार लिख रहे थे।
हुँ। जी।
महिलाएं शुरू के दौर में दुलाई वाली जरूर दिखाई पड़ती, बंग महिला की, बंग महिला, लेकिन उसके बाद ज़्यादा नहीं दिखाई पड़ती।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
कि बाद में चल करके महिलाओं का बहुत ज़्यादा आगमन हुआ और महिलाओं ने खूब अच्छा लिखा।
हुँ। जी।
कृष्णा सोबती उसके बाद आई, मन्नू भंडारी आई, उषा प्रियंवदा आई, इन सब लोगों ने बहुत अच्छी कहानियाँ लेकर के हमारे सामने आई, जिनको हम लोग आज पढ़ते भी हैं।
हुँ। जी।
रेणु के बारे में मैं एक जरूर कहूँगी कि ये स्वतंत्रता के बाद उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन की एक कहानी तीसरी कसम आई थी, मारे गए गुलफाम उर्फ तीसरी, तीसरी कसम, तीसरी कसम फिल्म भी आई है, सभी लोग जानते हैं।
हुँ। जी, जी। हुँ।
तो मारे गए गुलफाम में आप देखिएगा, ये जो इन, ये जो कहानियाँ आई, मैं इसलिए इसका जिक्र कर रही हूँ कि इन कहानियों में गांव और शहर का द्वंद्व दिखाई पड़ता है।
हुँ।
गांव टूट रहा था, गांव छोड़कर लोग शहरों की ओर आ रहे थे और शहर से जो गांव जा रहा था वो वहाँ अपने आप को स्थापित नहीं कर पा रहा था, वो टूट चुका था, उखड़ चुका था।
हुँ। हुँ।
जैसे अगर मान लीजिए कई लोगों ने लौटने की कोशिश की, लेकिन गांव जाकर उन्हें लगा कि नहीं, अब मैं यहाँ पर फिट नहीं बैठता, तो ये भी महसूस हुआ लोगों को।
हुँ। हुँ।
तो गांव और शहर का एक जो द्वंद्व इन कहानियों में, खासतौर से तीसरी कसम को प्रेम कहानी जरूर कहा जाता है, महत्वपूर्ण है निश्चित रूप से।
हुँ।
उसमें गाड़ीवान हीरामन और हीराबाई के बीच का जो प्रेम है, हीराबाई कस्बे से आई है, हीरामन गांव से आया हुआ है, गांव में रोजगार धीरे धीरे ख़त्म हो रहे हैं, तो एक गांव एक तरह से विघटित हो रहा है, टूट रहा है, गांव उजड़ रहा है।
हुँ। जी। हुँ। हुँ।
तो उजड़ते हुए गांव का और शहर का जो द्वंद्व दिखाया गया है इस कहानी में, ये इस कहानी को, तो कहानी को पढ़ते समय कहानी के समय को जानना, उसके बगैर हम कहानी को पूरे अच्छी तरह से समझ नहीं सकते।
हुँ। बिल्कुल।
तो ये हम लोगों को देखना और समझना चाहिए।
मैम एक प्रश्न पूछना चाहूँगी आखिर में।
हम्म।
आ, एक जी, क्योंकि आ, साठ साठवें दशक की तो हमने बात कर ली, सत्तर के दशक में की कहानियों की क्या विशेषताएं थी?
नहीं, एक सातवें दशक पर भी, हाँ बोल जी, पूछिए जी। हाँ हाँ हाँ, सत्तर दश, जी हाँ, थोड़ा सा सत्तर के दशक में मैं आपको स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, इस चूँकि भारत चीन सीमा संघर्ष हो चुका था, भारत चीन के बीच जो युद्ध हो चुका था आपको सबको पता है, और उस भारत चीन का जो युद्ध हो चुका था वो उसने और हमारे एक कह सकते हैं कि हमारे अंतर्मन पर हमला किया, आक्रमण किया।
संक्षेप में जानना चाहेंगे। जी। हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो भोगा हुआ यथार्थ, क्योंकि उसके कारण गरीबी भी आई, बहुत सी चीज़ें हुई, गरीबी और बेहाल एकदम जनता थी, जो जो स्वतंत्रता के सपने जिसने देखे थे कि स्वतंत्रता के बाद बहुत कुछ मिलेगा और हम लोग बहुत आज़ाद होंगे, सब कुछ खुशहाली होगी, वो खुशहाली, वो आज़ादी सपने बन के रह गए।
हम्म। जी। हम्म। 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 हम्म।
और सपने यथार्थ में जब नहीं दिखाई पड़े तो कहीं एक भोगा हुआ यथार्थ कहानियों में निकल करके आया।
हम्म। बिल्कुल।
अजनबियत आई, लोग एक दूसरे को पहचान नहीं रहे, संवादहीनता आई, धीरे धीरे कटते चले गए, शहरों में एक दूसरे से कटते चले गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये जो एक दूसरे से संवादहीनता आती चली गई, अजनबीपन, आत्मनिर्वासन, एक कह सकते खुद से ही हम अपने आप को नहीं समझ पाना, हमारे ही दो व्यक्तित्व होते चले गए, तो एक अमानुषिक संत्रास पैदा हुआ।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसा माहौल सत्तर के बाद की कहानियों में देखने को मिलता है, जिसमें श्रीकांत वर्मा, महेंद्र भल्ला, ज्ञान रंजन, काशीनाथ सिंह जैसे लोग हैं, दूधनाथ सिंह जैसे कहानीकार आए, का, रविंद्र कालिया आए, कमलनाथ, सुधा अरोड़ा, रमेश बख्शी, प्रबोध कुमार, विजय चौहान, विजय मोहन सिंह, इन सब लोगों ने ये कहानियाँ लेकर के आए।
जी।
और इन सब लोगों की कहानियों में बहुत कुछ आप ऐसा पाएंगे जिसको लगेगा कि आ, कहीं एक जो सपने देखे थे हमने स्वतंत्रता के बाद के, वो उससे मोह भंग हो गया।
बिल हम्म।
हमारा देश वो नहीं है, ये वो ये वो शहर तो नहीं जिसकी सब जिसकी हमने सपने देखे थे।
जी। बिल्कुल।
तो सपना कहीं टूटा सा, कहीं एक विखंडित सा दिखाई पड़ा।
हम्म।
तो वो पूरा इन रचनाओं में, इन कहानियों में, इन लोगों की कहानियों में दिखाई पड़ा। तो कहानी यथार्थवादी फिर यहाँ भी थी, लेकिन वो यथार्थवाद काफ़ी हद तक आ, कह सकते हैं कि जो हमने देखा, जो हमने भोगा, उसी को अभिव्यक्ति की कहानी यहाँ आई।
बिल्कुल। मैम बहुत ही रोचक ये आज का जो शीर्षक था हिंदी कहानी की कहानी, अभी तो अभी बहुत सारे प्रश्न हैं लेकिन समय हमें इसकी इजाज़त नहीं दे रहा।
बिल्कुल। <laughs>
और मैम आपका हम शुक्रिया करना चाहेंगे कि आप यहाँ आए स्टूडियो में, हमारे स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स को इतनी जानकारियाँ दी और इसके बारे में विस्तार से बताया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मैम।
सभी को धन्यवाद।
और आप सभी स्टूडेंट्स का भी बहुत बहुत धन्यवाद। और जाते जाते हम आ, आ, साझा करना चाहते हैं NCERT टेक्स्ट बुक से related information. NCERT textbooks for 2023-24 are available throughout the country and these textbooks may be purchased directly from NCERT sale counters located at New Delhi, Ahmedabad, Bengaluru, Kolkata and Guwahati, and these sales counter will be functional on all the weekdays including gazetted holidays, Saturdays, Sundays from 9:30 a.m. to 6 p.m. And you may also place order for the books online from the website ncertbooks.ncert.gov.in, and these books will be delivered at your doorstep without any delivery fee. And if you want the soft copy of the books in PDF version, you can also download for free from the NCERT Diksha and ePathshala website and mobile app. So dear students and learners, please visit the website ncert.nic.in to know more about the authorized vendor. तो ये थी जानकारी NCERT की बुक से रिलेटेड और हमारा आज का ये सत्र यहीं संपन्न होता है। लेकिन हम आपको कहेंगे कि आप कहीं मत जाइए, जुड़े रहिए ई विद्या चैनल से, देखते रहिए हमारा NCERT official YouTube channel, क्योंकि अब से कुछ ही पलों के बाद फिर से हाजिर होंगे एक नए सत्र के साथ कक्षा बारह के स्टूडेंट्स के लिए संस्कृत का नया सत्र लेकर। तो आप इंतज़ार करिए और हमें दीजिए फ़िलहाल इजाज़त। नमस्कार।